तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं christmas cake, जिसके लिए मैं आपको बताऊंगी किन किन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही अच्छा सा christmas cake आज हम बना के तैयार करने वाले हैं। आप देख सकते हैं, देखिए कितना कलरफुल है ना, और बहुत सारी ड्राई फ्रूट्स से हमने इसे बनाया है। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी भी है साथ में यह। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन, जिसमें मैं डाल रही हूँ एक cup orange juice, one by fourth cup हम डालेंगे काजू, वन बाई फोर्थ कप डालेंगे हम हरी वाली किशमिश, और वन बाई फोर्थ कप हम डालेंगे यहाँ पे ब्लैक किशमिश आती है, ब्लैक रेजिन जिसे हम बोलते हैं, वो हम डाल देंगे। टूटी फ्रूटी डालेंगे ऑरेंज कलर की वन बाई फोर्थ कप। अब रेड कलर की हम टूटी फ्रूटी डाल रहे हैं, वो भी one by fourth cup. One by fourth cup हम कटे हुए डेट्स डालेंगे और वन बाई फोर्थ कप हम यहाँ पे डालेंगे बादाम। अब इन सबको हम अच्छी से जूस के साथ मिक्स कर लेंगे। तो हम सभी ड्राई फ्रूट्स डाल रहे हैं, जो आपके घर में ड्राई फ्रूट्स हो आप वो डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस कटे हुए होने चाहिए। क्वांटिटी भी आप कम बेसी अपने अनुसार कर लें। अब हम आगे गैस के पास, अब हमने एक पेन जो लिया था जूस और ड्राई फ्रूट्स का, वो गैस के ऊपर रख दिया है। अब दो मिनट के लिए हम इन्हें इस तरह से पकाएंगे और आप देखिएगा ड्राई फ्रूट्स और जो है वह ऑरेंज जूस को सॉक कर लेगा, टान लेगा, ऑरेंज जूस बहुत कम हो जाएगा और ड्राई फ्रूट्स सॉफ्ट हो जाएंगे। अब फिर से देखिए मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है, मैंने ड्राई फ्रूट्स को साइड करके रख दिया है। अब मैंने ले लिया एक पैन जिसमें मैंने डाल दिया है चीनी। यह लगभग थ्री बाई फोर्थ कप चीनी है, मतलब एक कप से थोड़ी सी कम मैंने ली है चीनी और उसको मैंने डाल दिया है और मेल्ट कर रही हूँ। अब मैं चीनी को हम कैरामलाइज कर रहे हैं, हम एक कैरामल बना रहे हैं, शुगर कैरामल जो होता है ना वो हम बना रहे हैं। चीनी जब मेल्ट हो जाएगी, चीनी हमारी अच्छी से देखिए मेल्ट हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को अब बंद कर देंगे। अब फिर हम इसमें डालेंगे हाफ कप पानी और ध्यान से दूर से डालना है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा छिटक छिटकता है, मतलब ये काफ़ी ज़्यादा जंप करेगा यह डालने के बाद और हमें चोट लग सकती है। तो गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद आप पानी डालिएगा, बिल्कुल भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और थोड़ी दूर से ये प्रोसेस करनी है, ठीक है। हमारा देखिए काफ़ी अच्छा सा कैरामल बन के तैयार हो चुका है। अब हम बनाएंगे केक, जिसके लिए मैंने ले लिया है बाउल, जिसमें मैंने डाला वन बाई फोर्थ कप दूध और वन बाई फोर्थ कप डाला है मैंने ऑयल, ठीक है। वेजिटेबल ऑयल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिना विदाउट स्मेल का है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स रेडी करके रखा था वो ड्राई फ्रूट्स में हम डाल देंगे।
अब इन सभी को फिर से अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स है, लिक्विड चीज़ें सभी मिक्स हो चुके हैं अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे मैदा, ऑल पर्पस फ्लोर डालेंगे, जिसके लिए मैंने ले लिया एक स्टेनर और इसमें हम इस मैदे को डाल देंगे। तो एक कप है यहाँ पे यह मैदा और एक चम्मच डालेंगे यहाँ पे हम baking powder, one by fourth cup डालेंगे मिल्क पाउडर। अब इन सभी को अच्छी से हम स्टैनर की हेल्प से स्टेन कर लेंगे, इस तरह से छान लेंगे। बहुत अच्छा होता है केक बनाए ना तो ज़रूर कर लेना चाहिए, बहुत अच्छा केक बनता है। अब इसे हम साइड कर देंगे। अब इन सभी को अच्छी से हम एक साथ मिक्स कर लेंगे। हमने बेकिंग सोडा फ़िलहाल नहीं डाला है, वो हम एंड में डालेंगे क्योंकि इससे केक बहुत अच्छा बनता है। एंड में हम बेकिंग सोडा डालेंगे, मैं दिखाऊंगी, इसमें हम रिएक्टिवेट भी करेंगे, इसके लिए मैं लास्ट में डाल रही हूँ, जिससे केक काफ़ी जालीदार स्पंजी बनता है। तो इस तरह से देखते हैं हमें मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे हम डालेंगे शुगर कैरामल जो हमने बना के रखा था, शुगर को कैरामलाइज किया था ना हमने, वो हम डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, ये अभी बहुत अच्छी से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे पानी, क्योंकि अभी भी मुझे थोड़ा गाढ़ा नजर लग रहा है ना, इसलिए मैं यहाँ पे लगभग चार चम्मच पानी मिक्स करूँगी और अच्छा सा बैटर बना के हम रेडी कर लेंगे। आप जब भी बनाएं इसका बैटर, आप थोड़ा सा कम बेसी कर सकते हैं पानी, आप अपने बैटर के अनुसार पानी मिक्स कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप देख लें वो कितना गाढ़ा है। अब यहाँ पे हम डालेंगे बेकिंग सोडा। जी हाँ, अब हम डालेंगे खाने वाला सोडा हाफ चम्मच, हाफ चम्मच खाने वाला सोडा डालेंगे। और इसमें अब हम डाल देंगे एक चम्मच विनेगर। विनेगर जो होता है ना, सोडा को रिएक्टिवेट करता है और जिससे हमारा केक काफ़ी जालीदार स्पंजी बनता है। अब जब भी कोई केक बनाए ना तो विनेगर ज़रूर डालें, बहुत फ़र्क पड़ता है केक बनाने में। इस तरह से देखिए हम कट एंड फोल्ड की मेथड से इसे हम चला लेंगे। अब हमने ले लिया है केक टिन, जिसको मैंने पहले ऑयल से ग्रीस करके रख लिया है। अब इसमें हम सारा बैटर को डाल देंगे, अच्छे से सारे बैटर को डाल देंगे। डालने के बाद इसे हम दो बार टैप करेंगे, ये देखिए इस तरह से, ताकि इसके जितने भी एयर बबल्स है वो निकल जाए और हमारा केक परफेक्ट बने। तो देखिए मैंने दो बार इसे टैप कर लिया है। अब हम चलेंगे और अब हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ऊपर से लगाएंगे इसमें, सिर्फ डेकोरेशन के लिए, देखने में लुक बहुत अच्छा आता है। तो आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप ऊपर से इस तरह से आप जैसा चाहे उस तरह से सजा लें केक को। टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं। और एक बात बता दूं, मैंने इसको ड्राई ड्राई फ्रूट डाला था, लेकिन जब मैंने इसे बेक किया ना तो सभी अंदर चल गई, क्योंकि केक फूल जाता है, फूलने के बाद सारे ड्राई फ्रूट्स अंदर की तरफ चले गए थे। तो मैंने एंड में क्या किया था ना, जब हमारा केक बेक हो गया था तो आधे घंटे के बाद मैंने क्या किया था ना, उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स और कुछ टूटी फ्रूटी ऊपर से फिर से लगा दिया था।
तो अब हम आगे गैस के पास और देखिए पहले से मैंने एक पेन को प्री हीट करके रख लिया था दस मिनट के लिए, मैंने केक टिन को रख दिया इसमें। अब हम क्या करेंगे ना, इसे 45 से 60 मिनट के लिए इसे हमको बेक करना पड़ता है लो फ्लेम में रखते हुए। आप 45 मिनट्स के बाद एक बार चेक कर लें, उसके बाद फिर से इसे आप बेक करें। तो देखिए अब हमारा केक बहुत अच्छी से बेक हो चुका है और मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए नाइफ में बिल्कुल भी नहीं लगाना, इसका मतलब यह परफेक्ट बन चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, इसे ठंडा करेंगे केक को, उसके बाद हम डिमोल्ड करेंगे। केक को ठंडा करने के बाद ही डिमोल्ड करना चाहिए, वरना केक टूट जाता है। तो इसे हम ठंडा करके इसके बाद मैं नाइफ़ की हेल्प से चारों तरफ से इस तरह से छुड़ा ले रही हूँ, ताकि केक को डिमोल्ड करने में हमें परेशानी ना हो। अब देखिए मैंने एक प्लेट रख दिया है, इस प्लेट को इस तरह से हम बैक कर देंगे और दो बार इस तरह से हम टैप करेंगे तो हमारा केक बहुत आसानी से निकल जाता है, बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं होती। आप देखिए हमारा केक का कलर कितना लाजवाब आया है, बहुत ही परफेक्ट केक बन के तैयार है। हाइट वाला केक बना है, बहुत हाइट है, बहुत स्पंजी जालीदार केक बन के तैयार हो चुका है। कलरफुल केक है, ड्राई फ्रूट्स वाला केक है, बहुत ही टेस्टी सा केक बन के क्रिसमस केक बन के तैयार है। और मैं आपको यही बोलूँगी, आप एक बार इस केक को ज़रूर ट्राई करें, इस क्रिसमस में आप ज़रूर ट्राई करें। मैं मुझे पक्का पता है कि आपको ये बहुत पसंद आएगा ये केक, क्योंकि काफ़ी स्पंजी होता है, देखने में लुक तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग इसका और बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो अब इस तरह से हम केक को कट करेंगे। और जी अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो ना तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें नई रेसिपी के लिए।